जय हिंद दोस्तों, welcome my channel fast online update. आज इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों SSC GD का हिंदी बुक, जिसमें history का क्लास दोस्तों चल रहा था। क्वेश्चन नंबर एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे तक हो गया था दोस्तों। चलिए एक सौ इक्यानवे स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि इस तरह का वीडियो लेकर आऊँ तो सबसे पहले आप पर पहुँचे। और दोस्तों अगर इसका PDF लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिए, आप टेलीग्राम में जुड़कर PDF ही ले सकते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यानवे कहता है उन्नीस सौ तीस ईस्वी में महात्मा गांधी के नेतृत्व में हुआ दांडी मार्च किस ब्रिटिश नीति के खिलाफ एक महत्वपूर्ण विरोध था? तो दोस्तों ये था नमक कर। ऑप्शन हो जाएगा सी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ बानवे। इसके बानवे पढ़े दोस्तों, इसका महत्वपूर्ण बिंदु है, कहता है दांडी मार्च से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। दांडी मार्च कब हुआ? तो बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को साबरमती आश्रम जो अहमदाबाद में है, साबरमती आश्रम से दांडी या डांडी जिला नवसारी के मध्य में मध्य आरंभ हुआ था दोस्तों। कहता है छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस ईस्वी को महात्मा गांधी ने दांडी में मुट्ठी भर नमक का निर्माण करके नमक कानून तोड़ा था। आइए क्वेश्चन नंबर एक सौ बानवे। एक सौ बानवे कहता है कि भारतीय मुसलमानों ने खाली स्थान किसके नेतृत्व में खिलाफत आंदोलन शुरू किया जो अली बंधुओं के नाम से लोकप्रिय थे? तो दोस्तों ये है मोहम्मद अली और शौकत अली। ऑप्शन हो जाएगा सी। आइए इसका महत्वपूर्ण बिंदु है, कहता है वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में खिलाफत आंदोलन की शुरुआत भारतीय मुसलमानों ने तुर्की में ओटोमन साम्राज्य की रक्षा एवं खलीफा के पद को बनाए रखने के लिए किया था। क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरानवे कहता है कि भारत में आर्म्स एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो दोस्तों उन्नीस सॉरी अठारह सौ अठहत्तर में। ऑप्शन हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर कि भारत में प्रथम कन्या विद्यालय की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? तो दोस्तों ये किया था सावित्री बाई फुले। ऑप्शन हो जाएगा बी। आइए क्वेश्चन नंबर दोस्तों पहले इसका महत्वपूर्ण बिंदु है कि सावित्री बाई फुले भारत की प्रथम महिला शिक्षिका एवं समाज सुधारक के रूप में प्रसिद्ध है। कहता प्रथम कन्या विद्यालय की स्थापना वर्ष अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में पुणे महाराष्ट्र में हुआ था। क्वेश्चन उन्नीस सौ एक सौ पंचानवे कहता है खुदाई खिदमतगार के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों खान अब्दुल गफ्फार खान। ऑप्शन हो जाएगा सी।
कहता है दोस्तों कि खान अब्दुल गफ्फार खां सीमांत गांधी या फ्रंटियर गांधी के नाम से भी प्रसिद्ध है। कहता है खुदाई खिदमतगार संगठन का अन्य नाम क्या है? तो लाल कुर्ती दल था। अब आइए क्वेश्चन एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे कहता है कि विलय नीति गवर्नर जनरल किसके द्वारा तैयार की गई थी? तो दोस्तों ये लॉर्ड डलहौजी के द्वारा, ऑप्शन सी हो जाएगा। आइए आगे देखते हैं इसका महत्वपूर्ण बिंदु। कहता है लॉर्ड डलहौजी से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। कहता है गवर्नर जनरल के रूप में कार्यकाल की अवधि कब थी? तो अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ छप्पन। कहता है विलय नीति की अंतर्गत सर्वप्रथम सतारा राज्य जो अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी का विलय हुआ। कहता है विधवा पूर्ण विवाह, सॉरी विधवा नहीं, विधवा पूर्ण विवाह, विधवा पूर्ण विवाह अधिनियम किस वर्ष हुआ? तो अठारह सौ छप्पन का मसौदा ने बनाया था। आगे देख लेते हैं। कहता है डाकघर अधिनियम कब हुआ? तो अठारह सौ चौवन में, एवं चार्ल्स वुड की शिक्षा नीति अठारह सौ चौवन से संबंधित है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ संतानवे। एक सौ संतानवे कहता है कि जलियांवाला बाग नरसंहार उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में अमृतसर में किस नीति का अधिनियम के द्वारा, किस अधिनियम के दौरान हुआ था जिसमें अंग्रेजों को मुकदमा चलाए बिना भारतीयों को गिरफ्तार करने और जेल में डालने की अनुमति दी गई थी? तो ये दिया गया था दोस्तों रॉलेट एक्ट में। आगे देखते हैं, रॉलेट एक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी। क्वेश्चन एक सौ अंठानवे, एक सौ अंठानवे कहता है भारत में उन्नीस सौ सत्ताईस में नियुक्ति, भारत में उन्नीस सौ सत्ताईस में नियुक्त साइमन कमीशन की आलोचना निम्नलिखित में से किस कारण से की गई थी? तो ये किया गया था दोस्तों, इनमें से कोई भारतीय सदस्य शामिल नहीं हुआ था इसमें दोस्तों, ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन, अब इसका व्याख्या दिया होगा दोस्तों, नहीं दिया है। एक सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, आप लोग को अच्छी तरह से दिखे। एक सौ निन्यानवे कहता निम्नलिखित में से वह समाज सुधारक और राजनीतिक नेता कौन थे जिन्होंने महिलाओं के अधिकारों की वकालत विधवा पुनर्विवाह अधिनियम से महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो ये निभाया है दोस्तों ईश्वरचंद विद्यासागर, ऑप्शन हो जाएगा ए।
आइए इसका महत्वपूर्ण बिंदु। कहता ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने सोम प्रकाश समाचार पत्र पर, पत्र का प्रारंभ किया था। विधवा पूर्ण विवाह अधिनियम लॉर्ड कैनिंग के समय पारित हुआ था। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने स्त्री शिक्षा के प्रचार के लिए बंगाल में अनेक विद्यार्थियों विद्यालयों की स्थापना की थी। आइए क्वेश्चन नंबर 200। कहता ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों राजा राम मोहन राय। ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय है। तो क्वेश्चन नंबर 201 कहता है बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो दोस्तों बंगाल विभाजन 1905 में हुआ था। ऑप्शन डी सही है। व्याख्या में दोस्तों कि बंगाल विभाजन की घोषणा जुलाई 1905 में हुई थी। बंगाल विभाजन की घोषणा 16 अक्टूबर 1905 से प्रभावी हुआ था और घोषणा दोस्तों जुलाई 1905 से, और बंगाल विभाजन घोषणा 16 अक्टूबर 1905 से प्रभावी में हुई थी। और बंगाल विभाजन के समय सर एंड्रू फ्रेजर बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर था। और लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में बंगाल विभाजन की घोषणा हुई थी। कहता बंगाल विभाजन वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में लॉर्ड हार्डिंग के कार्यकाल में रद्द हुआ था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 202 केंद्रीय सॉरी केंद्र में अंतरिम सरकार का बजट सॉरी दोस्तों केंद्र के अंतिम सरकार का गठन निम्नलिखित में किस वर्ष किया गया था? तो उन्नीस सौ छियालीस में। ऑप्शन कहाँ है? तो सी में है। आगे देखते हैं इसका महत्वपूर्ण बिंदु। कहता लॉर्ड वेवेल ने पंडित जवाहरलाल नेहरू को 24 अगस्त 1946 को अंतरिम सरकार के गठन के लिए नियंत्रण दिया था और 2 सितंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार ने शपथ ली थी। क्वेश्चन नंबर 203 कहता किसने 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना किया? तो ये किया है दोस्तों ज्योतिबा फुले। ऑप्शन हो जाएगा बी। इसका देखिए व्याख्या है दोस्तों, सभा या संस्था का संगठन और संस्थापक कौन है, स्थापना वर्ष कब है। तो प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन है? तो डॉक्टर आत्माराम पांडुराम। और किस वर्ष स्थापना किया था? अठारह सौ सड़सठ में महाराष्ट्र में। पूर्ण सार्वजनिक सभा का स्थापना किसने किया था? महादेव गोविंद रानडे। कब? तो अठारह सौ सत्तर में महाराष्ट्र में। आगे देखते हैं, कहता है इसको तत्वबोधिनी तत्वबोधिनी का स्थापना किसने किया था दोस्तों? तो तत्वबोधिनी संस्थापक कौन है? तो देवेंद्र टैगोर। कब किया था? अठारह सौ उनचालीस में। कहाँ था? कलकत्ता में। और कहता है नोट में दोस्तों कि केशव चंद्र सेन प्रार्थना समाज की स्थापना के प्रेरणा प्रेरणा स्रोत थे और प्रार्थना समाज को प्रसिद्ध दिलाने का प्रसिद्धि दिलाने का श्रेय महा महादेव गोविंद रानाडे को जाता है। क्वेश्चन 204, वे समाज का स्थापना कहाँ हुई थी? तो दोस्तों मद्रास में। ऑप्शन हो जाएगा ए। कहता है वेद समाज ब्रह्म समाज से प्रेरित था, इसकी स्थापना वर्ष अठारह में मद्रास में हुई थी। आइए क्वेश्चन नंबर 205, 205 क्या कहता है कि महालवाड़ी बंदोबस्त की व्यवस्था किसके द्वारा तैयार किए गए थे? तो दोस्तों हॉल्ट हॉल्ट मैकेंजी, ऑप्शन हो जाएगा सी। इस पर व्याख्या दोस्तों कि महालवाड़ी बंदोबस्त से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य है कि महान से असाय गांव से है और दोस्तों महाल महाल है, महाल से असाय क्या है? तो गांव से है। और महालवाड़ी बंदोबस्त के अंतर्गत गांव के मुखिया से सरकार का लगान वसूली का समझौता होता था। आगे देखते हैं दोस्तों, कहता है हॉल्ट मैकेंजी ने महालवाड़ी बंदोबस्त का सूत्रपात किया था और महालवाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत ब्रिटिश भारत की भूमि का तीस प्रतिशत भाग सम्मिलित था। कहता थॉमस मुनरो एवं कैप्टन अलेक्जेंडर, थॉमस मुनरो एवं कैप्टन मुनरो रीड का संबंध रैयतवाड़ी से था। क्वेश्चन नंबर दो सौ छः, दो सौ छः, दो सौ छः कहते तो भारत में अस्थायी बंदोबस्त की नीति किस वर्ष शुरू की गई थी? तो उन्नीस सत्रह सौ तिहत्तर में। ऑप्शन होगा ए, सत्रह सौ तिरानवे है दोस्तों, ऑप्शन ए है सत्रह सौ तिरानवे। आगे देख लेते क्वेश्चन दो सौ सात, इसका व्याख्या पहले देख लेते हैं दोस्तों। कहता है भारत में सर्वप्रथम बंगाल प्रांत में अस्थायी बंदोबस्त की नीति उन्नीस सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लागू की थी। क्वेश्चन दो सौ सात, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता पर हस्ताक्षर किस वर्ष की किए थे? तो दोस्तों ये किया था उन्नीस सौ सोलह में, ऑप्शन ए हो जाएगा।
व्याख्या में दोस्तों कि लखनऊ समझौता 1916 भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के मध्य हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्ष 1916 के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने की थी। और है दोस्तों कि वर्ष उन्नीस सौ सोलह वर्ष उन्नीस सौ सोलह में लखनऊ अधिवेशन में उग्रवादियों की पुनः नौ वर्ष पश्चात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की वापसी हुई थी। क्वेश्चन नंबर 208 कि भारत में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम निम्नलिखित में से किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन में, ऑप्शन हो जाएगा डी। व्याख्या में दोस्तों कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य है कि वर्ष अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रमुख राजनीतिक कारण लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि एवं लॉर्ड डलहौजी का व्यपगत सिद्धांत राज्य हड़प नीति थे। कहता है दोस्तों कि वर्ष अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? दस मई अठारह सौ सत्तानवे, दस मई अठारह सौ सत्तावन। कब हुआ था दोस्तों? दस मई अठारह सौ सत्तावन। कहाँ हुई थी? तो मेरठ में। क्वेश्चन नंबर 209, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किस वर्ष में कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में कार्य किया? तो ये किया था दोस्तों 1931, ऑप्शन ए हो जाएगा। कहता सरदार वल्लभ भाई पटेल से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य क्या है? तो देखो तथ्य है दोस्तों कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, भारत के प्रथम गृह मंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, बरदौली सत्याग्रह उन्नीस सौ अट्ठाईस के नेतृत्वकर्ता थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, भारत के लौह पुरुष उपनाम से प्रसिद्ध थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। और है दोस्तों कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्ष उन्नीस सौ इकतीस के कराची अधिवेशन के अध्यक्ष थे वो सरदार वल्लभ भाई पटेल। उन्नीस सौ इक्यानवे में मरणोपरांत भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित होने वाले व्यक्ति थे। आगे देख लेते हैं 210, क्वेश्चन नंबर 210 क्या कहता है कि स्वामी दयानंद सरस्वती निम्नलिखित में किस किस सुधार संघ से संस्थापक थे? तो दोस्तों आर्य समाज। क्या है दोस्तों? आर्य समाज। आगे देख लेते हैं, इसका ऑप्शन दिया होगा दोस्तों, ऑप्शन हो गया दोस्तों ए आर्य समाज। आइए इसका महत्वपूर्ण बिंदु है आर्य समाज के संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु कि आर्य अठारह सौ सत्तावन में बम्बई में स्थापित किया गया था आर्य समाज। 1877 में मुख्यालय लाहौर में स्थापित किया गया था। और दोस्तों आर्य समाज में स्वामी दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो का नारा दिया था। क्वेश्चन नंबर 211, 211 क्या कहता है कि बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान अमार सोनार बांग्ला निम्नलिखित में से किसने लिखा था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर। ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों सी। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर, इसका व्याख्या देख लेते हैं पहले दोस्तों कि प्रसिद्ध प्रमुख नारा और संबंधित व्यक्ति या नेता। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा का नारा किसने दिया था? श्याम, श्यामलाल गुप्ता पार्षद। जन गण मन अधिनायक जय कौन दिया था दोस्तों? तो रविन्द्रनाथ टैगोर। नोट में दिया हुआ दोस्तों कि इनकलाब जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद नारे का प्रयोग प्रचलन व्यापक रूप से सरदार भगत सिंह द्वारा किया गया था, लेकिन इसके मूल रचनाकार हसरत मोहानी थे। आइए क्वेश्चन नंबर 212 कहता है औपनिवेशिक भारत में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुई थी? तो दोस्तों कलकत्ता। ऑप्शन हो जाएगा बी। आगे देखते हैं, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना 1876 में सुरेंद्रनाथ बन एवं आनंद मोहन बोस अल्बर्ट हॉल कलकत्ता में की थी। तथा संस्थापक दोस्तों सुरेंद्रनाथ बनर्जी तथा सचिव आनंद मोहन बोस थे। क्वेश्चन नंबर 213, जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए कौन जिम्मेदार था? तो दोस्तों जनरल डायर। ऑप्शन हो जाएगा सी। कब हुआ था? तो 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। कहता है क्वेश्चन नंबर 214, 214 कहता है दोस्तों कि 1885 में आयोजित कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों ये थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। ऑप्शन हो जाएगा कहाँ दोस्तों? देखते हैं व्योमेश चंद्र बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी। ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों व्योमेश चंद्र बनर्जी। आगे इस पर व्याख्या देख लेते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी और भारतीय कांग्रेस के, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम यूरोपियन अध्यक्ष जॉर्ज उल्ले और दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम पारसी अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी। क्वेश्चन नंबर 215, उधम सिंह ने किसकी हत्या की थी? तो दोस्तों माइक, माइकल ओ आई, ओ डायर को। ऑप्शन हो जाएगा बी। आगे देखते हैं व्याख्या में कि सरदार उधम सिंह ने वर्ष 1940 में माइकल को, माइकल ओ डायर की कैप्टन हॉल लंदन में गोली मारकर हत्या कर दी। कहता है सरदार उधम सिंह को 31 जुलाई 1940 को पेंटान, पेंटानविले जेल लंदन में फांसी दे दी गई थी। क्वेश्चन नंबर 216, दो सौ सोलह कहता है वंदे मातरम गीत निम्नलिखित में से किस लेखक ने अपने एक उपन्यास में उद्गीत किया था? तो ये किया था बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। ऑप्शन क्या है? ए हो जाएगा। आगे देखते हैं, कहता है आनंद मठ का उपन्यास बंगला भाषा में रचित है। इस उपन्यास की पृष्ठभूमि सन्यासी विद्रोह पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर 217 कि दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में खाली स्थान किसकी अध्यक्षता में लाहौर में पूर्ण स्वराज की मांग को औपचारिक रूप से दिया था? तो औपचारिक रूप से दिया था दोस्तों जवाहरलाल नेहरू। ऑप्शन हो जाएगा ए। आगे देखते हैं इसका व्याख्या में कहता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्ष उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। इस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ था। और है दोस्तों कि इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस की मध्यरात्रि को जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के तट पर तिरंगा फहराया था। आगे है क्वेश्चन 218 कि बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? सत्रह सौ चौंसठ में। ऑप्शन हो जाएगा डी। आइए इसका व्याख्या देख लेते हैं। बक्सर का युद्ध अक्टूबर बक्सर का युद्ध अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में अंग्रेजों की सेना एवं मीर कासिम के मध्य हुआ था। बक्सर का युद्ध अंग्रेजों के सेना अंग्रेजों की सेना के नेतृत्व हंटर मुन्नो थे। और है दोस्तों कि बक्सर के युद्ध में मीर कासिम, सिराजुद्दौला एवं शाह आलम द्वितीय के नेतृत्व वाली संयुक्त सेना की पराजय हुई थी। बक्सर के युद्ध में विजय के पश्चात बंगाल में अंग्रेजी सत्ता के प्रभुत्व की प्रार्थना हुई थी। क्वेश्चन दो सौ उन्नीस। दो सौ उन्नीस कहता है कि वे अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में हुई विश्व धर्म संसद में दिए गए उनके भाषण के लिए लोकप्रिय हैं। यहाँ वे किस किसे कहा जा रहा है? तो ये कहा जा रहा है स्वामी विवेकानंद को दोस्तों। ऑप्शन हो जाएगा डी। आगे देखते हैं क्वेश्चन 220। ये लास्ट है क्वेश्चन आज का दोस्तों, कल आगे का क्लास होगा। इसका वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा। आइए क्वेश्चन 220 देख लेते हैं। कहता है असहयोग आंदोलन के प्रस्तावित को पुष्टि दिसंबर 1920 में कहाँ आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में की गई थी? तो दोस्तों ये किया गया था नागपुर में। ऑप्शन हो गया बी। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर इसका PDF लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिए, टेलीग्राम में जुड़कर आप PDF भी ले सकते हैं। जय हिंद।